इस कैसे हैं, अब हमारी बास गाड़ी थी, होंडा रिबोन, तो उसकी हमने पहले बारी जो गंगी है, पावर स्टेरिंग जो है, वो हमने निकाल दिया है, और एलेक्ट्रोनिक पावर EPS, जो स्टेरिंग है, वो मगड़ आया है, वो डालेंगे, अब यचे शमान आया है, तो यह बूट है, उसके बार, यह बेल्ट है, यह अजिस्टर है, और यह पावर स्टेरिंग है, तो यह फिटिंग हम हॉंडा रिबॉंड में करेंगे, तो बाई सिस्पैंशन को उपर हमने पावर स्टेरिंग जो है, वो रगा दिया है, तो बाई सिस्पैंशन को फिटिंग करने लगे है, तो बाई इस गाड़ी स्टार्ट कर लिए है, मगर अभी फिटिंग बाकी है, तो आपको अलेक्ट्रोनिक स्टेरिंग दिखाते हैं, तो यह आपके सामने है, अलहमदुलिल्ला, बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, अब इसके ड्राइव भी करेंगे हम, अब इसके अब आप, होन्डा रिबॉन को जो पावर स्टेरिंग था, उसे एलक्ट्रोनिक पावर हम कर रहे थे, तो यह के सामने है, पावर आईल की बोटल थी, वो और उसके अलावा जो पावर स्टेरिंग था, वो हमने उताप दिया है, बोड़ गे, तो यह पावर स्ट देरिंग से घखते हैं, तो यह हमने फिट कर दिया है, उस्ताद लगार रखा और उस्ताद फराहन आल्यक्ट्रीशन, डोनों ने हमारी मदद किया इसकाम में, अब इसका माशाल्ला इसका काम कंपलीट हो गया, और हम तिनों बंदे, उस्ताद लगा और उस्ताद फराहन, और हम इसको ट्रेस ड्राइब पे लेके निकले हैं, माशाएलला बेहतरीन हो गई गाड़ी, स्टेरंग ऐसे हो गया, जैसे फिलकुल मलाई की तरह, और एक दोस्त ने पूचा था, इसको आप कब चेक करवाएंगे, दिखाएंगे चलती हुई गाड़ी को, तो हमने का चलो बताएंगे, हमें मसला है, समान मगवाया था, हमने वो, इसमें कुछ चीजें शाड़ थी, चीजें पैदा करने के बाद गाड़ी अबी, आज चलाई है, बेहतरीन हो गई, माशाला, पूरी गाड़ी फेट का लिया भी, हमने 20-30 किलो मेटर चलाई है, बेहतरीन हो गई, आरफ कराना साथ,